एक बार चलते हैं अंकित जैपूर से आप बने हुए हैं जैपूर के किस तरह के नजारा आपको देखने को मिल रहा है धंते रसकदिन देखे राजस्थान और जैपूर की बात करूँ तो परंपरा का धार्मिक लिहाद से सांपरदाइक सोहाद का और माडवारी कल्चर का नजारा है हमें यहाँ पर खड़े होने में जगह मुश्किल से मिल पाई है तो अंदाजा आप लगा सकते हैं मैं कहूंगा वीडियो जनलेस संजा कुम्रे से कि एक बार तस्वीरे दिखाए कि खरीदारी के लिए जैपूर कैसे उमड रहा है इस बार बहुत खास यहाँ पर धंतेरस और पूरा दिपोटसव रहने वाला है और यही वज़य है कि दिपोटसव पर नई खरीदारी के लिए और नए उजास के लिए उल्लास के लिए पूरा जैपूर तयार है और कई नई डिजाइन्स यहां पर आई हुई है जो शुब खरीदी को बना रही है हमारे साथ जतिन मोसून है इनसे भी जाननेते हैं जतिन जी एक तो बड़ा खुबसूरत आपने नेकलेस पहना हुआ है पुर्षों के गले में बहुत कम दिखता है खास आउसर खास तो पर शादी विवा और आप चुकि उत्सव है तो उसके बीच में क्या नया है इस बार क्या खास बना रहा है इस घंतेरस को जब कीमते 800 रुपए सोने में प्रती 10 ग्राम और चांदी में 900 रुपए प्रती किलो बढ़ चुकिए नमस्कार मैं जतिन जेकेजे जोलर्स जैपूर से जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सोना हर एक औरत के गले का मतलब चांद होता है पिछले साल से देखें तो इस साल सोने की रेटेंग गिरी है लेकिन लोगों को बढ़ चड़कर रोजान देखने को मिल रहा है पिजन साल से मायूसी का महल था हर आदमी अपने मन में सपने सजोये रखा है इस दिवाली पे लोगों को काफी उमीद हैं और ये दिवाली उमीदों पे काफी खरी उतरी है जानना चाहेंगे क्योंकि जैपुर खासतोर परंपरा के लिए आधुनिक्ता के लिए और उस मिष्णन के लिए और जडाओ कहनों के लिए जाना जाता है इस बार क्याना है अगर आप देख सकें इस बार हमने काफी काफी नही रेंज लॉंज करी है is के अंदर जडाओ एंट और अपने कलर स्टोन्स चारों का कॉम्बिनेशन देखे जो मीना कारी है जैपूर की प्रसिद उसको देखे काफी एक नई चीज बनाई है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि हमने ये नीचे एमरेल्ड का काम दिया है जो जैपूर की कलाकारी है उसको हमने इस पूरे नेकले में एक तरह से लोगों का हुजूम मुड़ा है लोग खरीदारी करने के लिए निकले हुए हैं और दुकानदार भी चायब ज्वेलर्स हो या तमाम तरह के दुकानदार्स वो दू साल बाद जब पूरी तरह से मारकेट खुला है तो अपनी जो उनके प्रोडक्ट से उनको बैतर बना कर बैतर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं